नमस्कार, मैं हूं Anchal Singh और आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पर। रिपब्लिक भारत पर पूछता है भारत में आज sadhvi pragya ने बड़े खुलासे किए हैं। parambir singh को लेकर चौंकाने वाले खुलासे sadhvi pragya ने किए हैं और कई दावे भी किए हैं। उन्होंने कहा है कि सबूत मेरे पास हैं, उसके बाद parambir singh पर मैं केस करूंगी, उन लोगों पर जिन्होंने यातनाएं दी। लेकिन Arnab Goswami ने जो सवाल पूछे sadhvi pragya से, उसके बाद parambir singh पूरी तरीके से बेनकाब हो चुके हैं। उनका काला इतिहास वो दोहराया गया और बताया गया कि किस तरीके से क्रूर हैं वो और वर्दी में किस तरीके से गुंडागर्दी करते हैं। और एक और अहम बात sadhvi pragya ने बताई, उन्होंने बताया कि फर्जी केस में parambir singh फंसाते हैं, राजनीतिक, अ, लोगों से जो राजनीति है उससे मेल खाते हुए केस लगाते हैं और जिनके आश्रय पर वो पल रहे हैं उन लोगों के कहने पर उन्होंने भगवा आतंक बनाने की एक साजिश रची थी। पूरी दुनिया में हिंदुओं को बदनाम करने के लिए, भारत को आतंकवादी देश घोषित करने के लिए एक साजिश रची गई थी Congress के कहने पर parambir singh ये सब कर रहे थे और उसके बाद उनको उसका इनाम भी दिया गया है। तो इस पूरे मामले में ये देखना होगा कि एक भ्रष्ट अधिकारी, ये बात हम नहीं बल्कि sadhvi pragya ने पूछता है भारत में इसका खुलासा किया है। sadhvi pragya ने उन सवालों के जवाब दिए जो Arnab Goswami ने पूछे हैं, क्योंकि Arnab Goswami और पूरी रिपब्लिक टीम parambir singh के द्वारा टॉर्चर की जा रही है और यही टॉर्चर, यही यातनाएं दी गई थी sadhvi pragya को। अगर बात करें तो इससे भी कहीं ज्यादा, क्योंकि किस तरीके से एक महिला को पीटा जा रहा था, वहां पर जो पुलिस वाले थे वो जब उनको बेल्ट से पीटते थे, उसके बाद parambir singh उनके हाथ से बेल्ट लेकर ये कहते थे कि तुम लोगों में ताकत नहीं है, शक्ति नहीं है। उसके बाद किस तरीके से बल का प्रयोग करते थे, अवैध रूप से, गैर कानूनी रूप से 24 दिन तक उनको रखा, 9 साल तक जेल में रखा, जो गुनाह उन्होंने किया ही नहीं। मालेगांव का जो 2006-2008 का मामला था, किस तरीके से दोषी बनाया गया। भगवा आतंकवाद बनाने के लिए एक साजिश Congress की तरफ से रची गई थी। हिंदू को आतंकवादी कहना कोई बड़ी बात नहीं है Congress के लिए। Congress के लाडले राहुल गांधी भी विदेशों में जाकर वो बदनाम करते आ रहे हैं, क्योंकि Congress की विचारधारा यही थी, मानसिकता यही थी। जब 26/11 हुआ था उसके बाद भी बहुत सारे इनके जो लीडर हैं जिनको बाद में बड़े-बड़े पद दिए गए, दिग्विजय और तमाम ऐसे लोग जिन्होंने उसे आरएसएस की साजिश बताई थी, उसके बाद बेनकाब हुए Congress के लीडर भी और उनके आका जिनके कहने पर ये सारी साजिश की जा रही थी और भारत के खिलाफ साजिशें रची जा रही थी। आप लोग भी समझ गए होंगे कि किस तरीके से Congress आज तक राजनीति करती आई है। उसके हर कारनामे sadhvi pragya ने बताए। sadhvi pragya ने बताया कि जब मैं 28 साल की थी, Arnab Goswami ने यह साफ कहा कि जब वो 28 साल की थी तब उनको किस तरीके से टॉर्चर किया गया, मालेगांव फर्जी केस में उनको फंसाया गया, आज उस व्यक्ति के चेहरे से नकाब उतारने के लिए sadhvi pragya और भारत पर आई हुई हैं। गलत केस उनको गलत केस में फंसाया गया और इसके बाद sadhvi pragya ने ये बताया कि गलत केस में, फर्जी केस में उनको फंसाया गया था। मालेगांव का जो केस था और एक साजिश थी, बड़ी साजिश के तहत उनको फंसाया गया था, जिसके बाद parambir singh और इसके साथ हेमंत, हेमंत करकरे, उनका भी नाम उन्होंने लिया और जिसके बाद Congress ने एक बार आपत्ति इस पर जताई थी, लेकिन उनको याद दिलाया कि मैं भी और मेरा पूरा परिवार, उसमें भी बहुत सारे फौजी हैं, बहुत सारे सिपाही हैं देश के लड़ने वाले, लेकिन हम उन शहीदों का अपमान नहीं कर रहे, लेकिन जो भ्रष्ट हैं, जो अन्यायी हैं, उनकी हम बात कर रहे हैं, ये भी उन्होंने याद दिलाया। sadhvi pragya ने बताया कि आज जब वो रिपब्लिक भारत को देख रही हैं, अन्याय के विरुद्ध वो लड़ाई लड़ रहा है, तब वो समर्थन करने और अपनी यातनाओं के बारे में जनता को बताने आई हैं। उन्होंने ये बताया कि देश की जनता समझे कि किस तरीके से यातनाएं उनको दी गई थी। उन्होंने बताया कि जब Maharashtra में वो पली बढ़ी हैं और वहां पर इस तरीके से उनको यातनाएं दी गई और उनको गलत केस में फंसाया गया, तो इसमें किसी जनता की या प्रदेश की गलती नहीं थी, उनका दोष नहीं था, बल्कि parambir singh जिन्होंने झूठे केस में फंसाया था और आज भी वो अधिकारी अपना प्रभाव दिखा रहे हैं, ये दुखित करता है, अराजक गतिविधियों को संचालित करते हैं। इसी के साथ उन्होंने बताया कि फर्जी केस डाला गया था, देशघाती षड्यंत्र रचा गया था, मास्टरमाइंड उनको कहा गया, मुख्य आरोपी बनाया गया, मुझ पर दबाव डाला गया कि मैं हाँ बोलूं इस मामले को लेकर, यहाँ तक कि साइन भी नहीं करने दिया जाता था। जब, अ, वकील जाते थे, उनके कोई सहयोगी जाते थे तो दबाव डाला जाता था उन पर, जजों को भी धमकी दी जाती थी। ये सारी चीज़ें थी Mumbai पुलिस की जो हरकतें थी। आज आप समझ सकते हैं रिपब्लिक भारत को किस तरीके से प्रताड़ित किया जा रहा है, किस तरीके से रिपब्लिक भारत के खिलाफ साजिश रची जा रही है। उस समय जजों को भी धमकी दी जा रही थी और वो सब कुछ हो रहा था Congress के इशारे पर। तो आज भी हाथरस में जो खुलासा Arnab Goswami ने किया है, उसके बाद ये सारी चीजें सामने आई हैं। उससे पहले पालघर की जो घटना हुई थी, उसके बाद एंटोनियो माइनो कहने पर Arnab Goswami और रिपब्लिक भारत को निशाना बनाया गया था। आज भी Congress कहीं ना कहीं इसके पीछे है और ये हम नहीं बल्कि Arnab Goswami और बाकी देश की जनता भी ये कह रही है। Congress का असली चेहरा यही है और इसीलिए Congress को देश की जनता ने नकारा है। sadhvi pragya ने यह बताया कि मुझे मास्टरमाइंड बताया गया था, मुझ पे दबाव डाला गया हाँ कहने के लिए, भयानक यातनाएं दी गई और उन यातनाओं के बाद आज भी इस तरीके से आ, मुझे इतनी यातनाएं दी गई हैं, आज भी उसका उपचार चल रहा है। अगर आज भी मैं अगर थोड़ी सी भी लापरवाही बरतती हूँ तो मेरी ज़िंदगी चली जाएगी, देश बचा रहे, लेकिन इसीलिए मैंने हाँ नहीं कहा क्योंकि ये लोग साजिश रच रहे थे देश को बदनाम करने के लिए, देश को आतंकवादी देश घोषित करने के लिए, ये कामयाब हो जाते, इसीलिए मैंने हाँ नहीं कहा था।
इसी के साथ Arnab Goswami ने पूछा कि आपसे वो क्या कहलाना चाहते थे, आपको आरोपी नंबर वन बनाया गया था। और उसके बाद sadhvi pragya ने यह बताया कि आर भारत ने अन्याय के विरुद्ध जो मुहिम चलाई है, सुशांत सिंह राजपूत मामले में सच दिखाया और उसके बाद एक जन आंदोलन खड़ा हुआ, वास्तव में अन्याय के विरुद्ध था और इसीलिए आज मैं रिपब्लिक भारत पर आई हूं और ये मैं बता रही हूं उस यातनाओं के बारे में। मालेगांव 2006-2008 में हिंदुओं को बदनाम करने के लिए झूठा केस डाला गया था, parambir singh की वजह से मुझे न्याय नहीं मिल पाया था और किस तरीके से अत्याचार हुए थे। ये बेहद अत्याचारी व्यक्ति है, ये निम्न स्तर का व्यक्ति है और उन्होंने ये बताया कि parambir singh अत्याचारी और निम्न स्तर का व्यक्ति है, गैर कानूनी गतिविधियों में लिप्त है। इस व्यक्ति ने मुझे जेल में डालकर जिन्हें पीटने का अधिकार नहीं होता है उनसे इतनी भयानक यातनाएं दी जो किसी अन्य महिला को नहीं दी गई। ये इतिहास में, ये स्वतंत्र भारत के इतिहास में पहली बार था कि किस तरीके से यातनाएं दी गई थी। और साथ में sadhvi pragya ने यह बताया कि इनका षड्यंत्र था, हमें सालों साल जेल में रखा, ऐसे अफसर राजनीतिक तौर पर चलते हैं, Congress parambir singh जैसे लोगों को पालती है। ये BJP के सांसद sadhvi pragya सिंह ने इसका खुलासा किया है और उन्होंने ये बताया कि एक एक दिन में चार्जशीट लगाना राज, राजनीतिक दृष्टिकोण से ये काम करते हैं। Congress और एनसीपी बाकी जो वहां पर पार्टियां हैं उस पर भी उन्होंने सवाल खड़ा किया। इसी के साथ उन्होंने बताया कि कानून की वर्दी में गैर कानूनी काम करते हैं, स्वतंत्रता के बाद किसी को इस तरीके से परेशान नहीं किया गया था, इन लोगों को ऐसे पद पर आसीन होने की कोई ज़रूरत नहीं है और अगर ये उस पद पर आसीन है तो ये हमारा दुर्भाग्य है। साथ में उन्होंने ये भी बताया बाला साहब ठाकरे जो एक दौर था जब उनको झूठे केस में फंसाया गया था, सामना में ऐसी चीजें लिखी जाती थी जो देश की जनता को झकझोर देती थी, और वहीं अगर हम आज के सामना में देखें तो आज के सामना में देश जो भक्त हैं उन पर ही निशाना साधा जाता है। आज उद्धव ठाकरे और बाला साहब ठाकरे की जब वो बात कर रही थी, अगर हम देखें तो बाला साहब ठाकरे वो sadhvi pragya के साथ खड़े हुए थे, वो उनके न्याय के लिए लड़ाई लड़ रहे थे, लेकिन दूसरी तरफ उद्धव ठाकरे ऐसे संतों पर जुल्म ढा रहे हैं, ऐसे संतों की हत्या कर दी जाती है और ऐसे जो दोषी उसमें रहते हैं उनको बरी कर दिया जाता है। उद्धव ठाकरे गोमूत्र और गाय को लेकर इस तरीके से बयान देते हैं, गोबर को लेकर बयान देते हैं। ये वही बाला साहब ठाकरे की विरासत पर बैठे हुए हैं जिनका वर्णन sadhvi pragya ने किया। उन्होंने बताया कि वो कितने महान व्यक्ति थे और उन्होंने साफ कहा था पुलिस ऑफिसर को भी कि अगर आप इस तरीके से हरकत करते रहेंगे तो आपके नंबर हम पब्लिक को दे देंगे, उसके बाद पब्लिक आपको बताएगी। लेकिन आज उद्धव ठाकरे क्या कर रहे हैं इस पर sadhvi pragya ने भी सवाल उठाया। उन्होंने मांग की है कि ऐसे कमिश्नर जो Mumbai के क-, पुलिस कमिश्नर हैं जिनको Congress ने बिठाया है, क्योंकि फडणवीस के समय में भी Mumbai पुलिस कमिश्नर वो बनना चाहते थे parambir singh, लेकिन sadhvi pragya ने उनको लिखा मैसेज और उन्होंने दिया कि अगर ये व्यक्ति बैठता है तो ये बहुत ही भ्रष्ट है, अत्याचारी है, निम्न स्तर का व्यक्ति है, जिसके बाद उन्होंने कहा कि आगे की कार्रवाई होगी। लेकिन जैसे ही Congress आती है उनको पुलिस कमिश्नर बना दिया जाता है, क्योंकि उन्होंने जो कुछ भी Congress के लिए किया था उसका फल तो उनको मिलना ही था। लेकिन अब जो उन्होंने जो देश के विरोध साजिशें रची हैं, जिस, जिस तरीके से देश विरोधी गतिविधियों में वो शामिल थे देश को बदनाम करने के लिए, अब इसका हिसाब उनको जनता देगी। साथ में sadhvi pragya ने यह बताया है कि मैं केस करूंगी, सबूत है मेरे पास और कुछ सबूत जुटाने में मैं जुटी हुई हूं। उसके बाद इनका बुढ़ापा जो है वो ये चैन से अपना बुढ़ापा नहीं जी पाएंगे। इसी के साथ उन्होंने ये बताया कि कब और कैसे क्या-क्या उनके साथ हुआ था। काली चौकी का उन्होंने जिक्र किया, तेरह दिन तक गैर कानूनी रूप से इनको रखा, चौबीस दिन तक पूरे, अगर पूरी बात करें तो चौबीस दिन तक वो हेमंत करकरे और parambir singh के कस्टडी में रहे और गैर कानूनी तरीके से उनको पीटा गया। कोई सवाल उनसे नहीं पूछा गया, बस पीटना उनको शुरू कर दिया गया। कई बार ऐसे, ऐसी चीजें भी उनके साथ हुई जिसके बाद उनको बहुत बड़ी बीमारी भी हुई। आज भी अगर देखें तो वो अपना उपचार करवा रही हैं और इसीलिए उन्होंने कहा कि जो पुलिस ऑफिसर उस टाइम पर थे, बहुत सारे ऐसे सात आठ पुलिस ऑफिसर थे, लेकिन कुछ लोगों के नाम हैं, खानविलकर, शिंदे, इन लोगों का उन्होंने जिक्र किया। उन्होंने बताया कि अगर parambir singh को अगर मैं राक्षस भी कहती हूँ तो वो छोटा शब्द होगा। भगवा आतंकवादी, हिंदू आतंकी, ये Congress की ही then है। ये Congress ऐसी स्क्रिप्ट, झूठी स्क्रिप्ट रचती है, षड्यंत्र करती है भारत को बदनाम करने के लिए, और जजों को धमकियां मिल रही थी, वो सारी चीजें पूछता है भारत में sadhvi pragya ने बताया। और उससे सिर्फ parambir singh नहीं बल्कि Congress भी बेनकाब हुई कि किस तरीके से साजिश वो रचती है। इसी के साथ राहुल गांधी जब विदेश जाते हैं वो हिंदुओं के बारे में इस तरीके से बात करते हैं और तभी समझ में आ जाता है कि ये सारी चीज़ें Congress की ही then है। और दिग्विजय सिंह और बाकी इनके जो नेता हैं, मणिशंकर अय्यर की अगर हम बात करें तो वो किस तरीके की विचारधारा रखते हैं, आरएसएस को, हिंदुओं को बदनाम करने के लिए कोई कसर वो नहीं छोड़ते हैं। इसी के साथ Arnab Goswami को sadhvi pragya ने यह भी बताया कि parambir singh ने मुझे बेल्ट से पीटा, उन्होंने मुझे गंदी गंदी गालियां देकर, बहुत सारी ऐसी गालियां देकर वो पीटते थे और अगर इसके लिए उनको राक्षस कहना हो वो भी कम होगा। किस तरीके से एक महिला पर जो दुर्गा की रूप होती है और उसको किस तरीके से यातनाएं दी गई और झूठे केस में, तो parambir singh को इस सब का भुगतान करना होगा, जनता इसका हिसाब लेगी।
sadhvi pragya ने यह बताया कि मेरे ऊपर फर्जी केस लगाया गया था, Maharashtra एटीएस ने वर्दी का दुरुपयोग किया था, ये देशद्रोही केस था, मुझे मालेगांव मामले में मास्टरमाइंड बनाया गया था और ये सब कुछ झूठ था। Maharashtra सरकार एक बार अन्याय कर चुकी है, मालेगांव मालेगांव कांड में हिंदुओं का नाम डाला, इसमें कितने लोग आहत हो रहे हैं इसका कोई मतलब नहीं है। उन लोगों ने जो झूठे केस डाले थे हिंदुओं को बदनाम करने के लिए, sadhvi pragya और बाकी लोगों को बदनाम करने के लिए, लेकिन बाकी जो उनसे जुड़ी जिंदगियां थी, जो परिवार थे, वो आहत हो रहे थे, इसका, इससे उनको कोई मतलब नहीं था। आज भी Maharashtra सरकार वही कर रही है और आज अगर देखें तो उससे भी ज़्यादा कहीं गिर चुकी है, क्योंकि उस समय बाला साहब ठाकरे खड़े हुए थे sadhvi pragya के साथ, लेकिन आज उद्धव ठाकरे parambir singh के साथ मिले हुए हैं और एक भी एक्शन उनके द्वारा नहीं लिया जा रहा है, parambir singh को बढ़ावा दिया जा रहा है। इस मामले में आप भी अपनी राय दे सकते हैं, कमेंट करके जरूर बताएं। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें, ताकि हर अपडेट आप तक पहुंचती रहे। धन्यवाद।